नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Desh Deshantar में। मैं हूं प्रीति सिंह। दो सितंबर से शुरू हुए कॉप चौदह सम्मेलन में एक सौ छियानवे देशों के प्रतिनिधि दुनिया को बढ़ते मरुस्थलीकरण से बचाने की मुहिम के तहत मंथन कर रहे हैं। इस बार भारत इस कार्यक्रम की मेजबानी कर रहा है। इस सम्मेलन में अभी तक दुनिया भर के वैज्ञानिक अपने अपने मुल्कों की समस्याएं और उनसे निपटने को लेकर उठाए गए कदमों को साझा कर चुके हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के रुख को साफ करते हुए कहा है कि भारत दो हज़ार तीस तक दो करोड़ दस लाख हेक्टेयर बंजर जमीन को उपजाऊ बनाने के अपने लक्ष्य को बढ़ाकर दो करोड़ साठ लाख हेक्टेयर करेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मरुस्थलीकरण से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र संधि में शामिल देशों के चौदहवें सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सत्रह के बीच भारत में पेड़ और जंगल के दायरे में आठ लाख हेक्टेयर की बढ़ोतरी हुई है। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें बंजर भूमि के साथ साथ पानी की कमी की समस्या पर भी ध्यान देना होगा। साथ ही कहा कि भारत सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल को रोकने की ओर बढ़ चुका है और दुनिया को भी जल्द ही सिंगल यूज प्लास्टिक पर रोक लगानी होगी। तेरह सितंबर तक चलने वाले कॉप चौदह से जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता, मरुस्थलीकरण जैसी विश्वव्यापक समस्या का सामना करने के लिए किस तरह का रोड मैप सामने आ रहा है ताकि आने वाली पीढ़ियों के लिए पृथ्वी सुरक्षित बनी रहे, इसी पर आज के Desh Deshantar में हम चर्चा करेंगे। और इस चर्चा में शामिल होने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तीन खास मेहमान। हमारे साथ हैं doctor P K Joshi, former director South Asia International Food Policy Research Institute. Doctor Joshi, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। हमारे साथ जुड़ेंगे professor S C Dubey, department of environment geology, Delhi University. और साथ ही हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार संदीप सेन जी। सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। संदीप जी, आपसे शुरुआत करूं तो ये बताइए कि पहले ये समझें कि जो मरुस्थलीकरण जिस पर इतना मंथन हो रहा है, वो समस्या कितनी भयावह आज के समय में है और किस तरह से हम जलवायु परिवर्तन या जैव विविधता से छेड़छाड़ और हम देख रहे हैं रसायनों का बढ़ता उपयोग, ये किस तरह से एक चक्र चलता आ रहा है ताकि स्थिति और गंभीर होती जा रही है।
देखिए, ये स्थिति भारत के लिए भी गंभीर होने लगा है पिछले सात साल से। सात साल पहले भारत सबसे नॉर्मल पानी था भारत में पर कैपिटा जो कंजम्पशन के लिए। सात साल पहले हिंदुस्तान भी डेंजर लेवल पे आ गया है, जहाँ पे हम लोग कम पानी है हमारा पर कैपिटा, जितने हमें चाहिए उससे कम, और वो स्तर धीरे धीरे गिर रहा है हर साल। तो इसी से हमारे जब हमारे शहरों में पानी नहीं मिलेगा, अभी ऑलरेडी दो क्राइसिस से हम पिछले दो साल में गुजर चुके हैं, एक तो मराठावाड़ा साइड में और एक शिमला में, जबकि शहर में बिल्कुल पानी था नहीं और रेलवे टैंकर से पानी देना पड़ा। अभी तमिलनाडु में भी यही स्थिति हुआ है। तो ये जब हो रहा है, मतलब ये है, मेन आइडिया है कि पानी का अगर कम हो तो फिर ये मरुभूमि बन जाएगा एक एक वो, और ये एक बहुत संगीन समस्या है, सिर्फ पृथ्वी के लिए नहीं, हमारे देश के लिए भी है और इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म बिल्कुल।
और ये हम धीरे धीरे करके जैसे जैसे हम अरे यहाँ पे पेड़ कम लग रहे हैं, पिछले पचास साल में, पिछले चार पाँच छः सात साल में थोड़ा सा इसका कमी हुआ है, पर इसके पहले पिछले पचास साल से हमारे यहाँ पे पेड़ कम से कम होए जा रहे हैं और उसके कारण पानी का स्तर हमेशा नीचे गिरे जा रहा है और हमारे शहर से भी कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। और एग्रीकल्चर में भी हमारा ओपन कनाल पॉलिसी जो है वो अस्सी परसेंट पानी कंज्यूम करता है हमारा जो एग्रीकल्चर पॉलिसी है, जिसमें बहुत वेस्टेज है ओपन कनाल पॉलिसी से, ड्रिप इरिगेशन वगैरह भी है नहीं। और तो ये सारे चीज़ जो है ये मरुभूमि बना रहा है धीरे धीरे हमारे देश को, और इससे हमें मतलब इससे संघर्ष करना ही पड़ेगा एक ना एक दिन, आज नहीं तो कल।
ठीक है, और चुनौती कितनी बड़ी है थोड़ा इसको और समझते हैं। जोशी सर, ये बताइए कि करीब करीब हम देख रहे हैं कि आगे आने वाले तीस साल में जो हमें खाद्यान्न का उत्पादन करना है वो मांग के हिसाब से लगभग दुगना करना है, और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि बारह मिलियन हेक्टेयर कृषि भूमि डिग्रेड हो गई है दुनिया भर की बात करें तो तो चुनौती हम कितनी बड़ी देख रहे हैं फिलहाल?
ये सबसे पहले मुझे इस बात की खुशी है कि इस वर्ष भारतवर्ष इसकी मेज़बानी कर रहा है और ये चाइना के बाद इस बार भारतवर्ष ने इसको लिया है और दो साल भारत इसको प्रिजाइड करेगा इसके ऊपर।
हाँ।
और ये बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज के दिन में। जैसे अभी आपने कहा कि डिमांड फॉर फूड और demand for other alternative uses for agriculture and also non agriculture sector, land की डिमांड बढ़ती जा रही है, लेकिन उसकी जो ज़रूरतें हैं जहाँ से हमने उसकी डिमांड पूरी करनी है, ये डिग्रेडेशन की वजह से सारे हमारे जो पॉलिसीज़ प्रोग्राम्स बनते हैं वो फेल हो जाते हैं। और ये डिग्रेडेशन जो है लगभग वन थर्ड एरिया इंडिया का जो है वो Degraded है इस समय। Different level intensity of degradation जो है वो वन थर्ड एरिया, लगभग आप कहेंगे सत्तानवे million to hundred million hectare जो है, इतना एरिया Degraded है इस समय।
और ये डिग्रेडेशन जो है डिफरेंट तरह का होता है, ऐसा नहीं कि एक ही तरह का डिग्रेडेशन है, ये अलग अलग तरह का डिग्रेडेशन होता है। जैसे एक नंबर का डिग्रेडेशन है जैसे सॉइल इरोजन होता है। सॉइल इरोजन ये या तो आपका विंड इरोजन होता है, जैसे राजस्थान जैसा जगह है वहाँ जो मट्टी होती है वो उड़ जाती है धूल की वजह से, जब हवा चलती है तो वो मट्टी उड़ जाती है, तो सॉइल इरोजन मट्टी आपकी उड़ जाती है, अच्छी मट्टी उड़ जाती है और ख़राब वहाँ आपका रेगिस्तान बन जाता है। दूसरे तरह का इसी में सॉइल इरोजन में पानी की वजह से होता है, ये ज़्यादातर रेन फेड एरियाज़ में होता है, जैसे arid and semi arid tropics होते हैं, वहाँ पे जब बारिश होती है तो मट्टी जो है पानी, बारिश का पानी मट्टी को बहा ले जाता है, तो अच्छी मट्टी आपकी बह जाती है और जो है वहाँ पे फिर एक खराब पानी आपकी मट्टी में कुछ नहीं है वो वहाँ पे रह जाती है। ये एक सॉइल इरोजन वाली प्रॉब्लम होती है, ये बड़ी डेंजरस होती है, ये एक तरह समझ लीजिए कैंसर की तरह है।
अच्छा।
दूसरा जो पॉइंट जो होता है जिसको हम कहते हैं केमिकल, ये पहले जो सॉइल इरोजन वाले हैं वो फिजिकल डिग्रेडेशन में आते हैं और दूसरे केमिकल वाले होते हैं, जो जिसमें एक होता है इसमें सॉल्ट इफेक्टेड सॉइल्स बोलते हैं उनको, ये क्षारीपन आ जाता है और या उसमें एल्कलिनिटी आ जाती है, एल्कलिनिटी, क्षारीपन या एसिडिटी, ऐसी चीज़ें सॉइल में आ जाती हैं, उसकी वजह से ये हमारी ज़मीनें ख़राब होने ख़राब होने लगती हैं।
हम्म हम्म
तीसरी तरह की जो होती है जो वाटर लॉक्ड जाता है, जहाँ पानी भर जाता है, हमने जैसे कैनाल इरिगेशन दिया और ड्रेनेज का प्रोविज़न नहीं किया और वहाँ पे पानी उसमें वाटर लॉगिंग हो जाती है, तो हमारी वो ज़मीन वो भी ख़राब होने लगती है।
भर गया। हम्म
तो अलग अलग तरह की जो ये ज़मीनें ख़राब होती हैं और डिग्रेडेशन प्रोसेस बढ़ता जाता है, तो इनके सुधार के भी अलग अलग तरह के तरीके हैं। तो एक टेरी ने एक स्टडी करी थी, जो आप मैग्नीट्यूड पूछ रहे थे, टेरी जो एक बड़ा अच्छा संस्थान है, थिंक टैंक है, उन्होंने एक स्टडी करी थी कि इससे लॉस कितना हो रहा है गवर्नमेंट को। तो इन्होंने एस्टिमेट किया था लगभग दो दशमलव पाँच चार percent of the G D P ये Land डिग्रेडेशन की वजह से लॉस हो रहा है।
अच्छा।
टू पॉइंट फाइव फोर ये बहुत ज़्यादा अमाउंट है और लगभग छियालीस बिलियन डॉलर पर ईयर हम लॉस हमको हो रहा है जो Land हमारी डिग्रेड हो रही है। तो ये लॉस तो उन्होंने निकाला था सिर्फ जो प्रोडक्टिविटी लॉस होता है, जो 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 डिग्रेडेशन की वजह से Land की जो बायोलॉजिकल एंड इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है, biological plus economic productivity कम हो जाती है।
कम हो रही।
तो प्रोडक्टिविटी आप राइस लगाते हैं, व्हीट लगाते हैं, तो उनकी प्रोडक्टिविटी मान लीजिए चार टन ले रहे हैं आप, तो धीरे धीरे घट के वो दो टन पे तीन और डेढ़ टन पे आ जाएगी जैसे जैसे Land डिग्रेडेशन बढ़ता जाएगा। दूसरा जो है जो प्रॉफिटेबिलिटी है, एक ओर से हम कह रहे हैं कि हम किसान की उपज उसकी आमदनी डबल करेंगे और उसकी इनकम बढ़ानी हमने, दूसरी ओर से जो हमारे जो एफर्ट्स होते हैं वो Land डिग्रेडेशन की वजह से एडवर्सली अफेक्टेड हो जाते हैं, तो किसान की इनकम नहीं बढ़ पाती। एक ओर से तो टेक्नोलॉजी की वजह से, गवर्नमेंट के प्रोग्राम की वजह से हम उसे बढ़ाते हैं और Land डिग्रेडेशन की वजह से वो कम हो जाती है, तो वो न्यूट्रलाइज हो जाता है इफेक्ट, तो इनकम किसान की नहीं बढ़ पाती है।
तीसरा जो इसका एडवर्स इफेक्ट होता है कि इससे लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी, जो छोटे किसान हैं, सीमांत किसान हैं, जिनके पास बहुत कम ज़मीन है, अगर उनकी ज़मीनें Degraded होती हैं तो उनकी लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी वो में बहुत बड़ा असर पड़ता है। और वहाँ पे ये इसके इसमें एक थीम और भी था जो डेजर्ट, ये जो हमारा कॉप एटीन चल रहा है, फोर्स माइग्रेशन। तो जब आपकी Land डिग्रेड हो जाती है, उसको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज वहाँ पे नहीं होती हैं, वहाँ से फूड नहीं आ रहा है, फूड सिक्योरिटी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो पा रही है उसकी, तो वहाँ पे फोर्स माइग्रेशन हो जाता है। तो माइग्रेशन वो अपने पूरे परिवार के साथ दूसरी जगह जाते हैं और वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो ये ये बड़ा नुकसान उसकी वजह से भी है और हमारा इकोसिस्टम पूरा एडवर्सली अफेक्टेड हो जाता है।
हाँ।
और इसके साथ साथ एक और प्रॉब्लम इसमें आती है जो बायोडाइवर्सिटी है। आ, सिर्फ फसल की बायोडाइवर्सिटी नहीं अफेक्टेड होती है, बल्कि जो उसके डिपेंडेंट उसमें जो कीटाणु होते हैं, पक्षी होते हैं, वो वाली बायोडाइवर्सिटी भी एडवर्सली अफेक्ट हो जाती है।
हम्म
जो बायो जो Land डिग्रेडेशन जो एक पॉइंट इशू है, ये बहुत डेंजरस है।
हम्म
और हम मुझे खुशी है कि प्रधानमंत्री जी ने इस पर बहुत अच्छे सुझाव दिए थे कि हम, और इंडिया गवर्नमेंट कह रही है कि हम छब्बीस मिलियन हेक्टर एरिया को बाई ट्वेंटी थर्टी हम रिक्लेम कर लेंगे या रिस्टोर कर लेंगे।
हम्म
ये वैसे टू लगभग two point five million hectare प्रति वर्ष हमें इसको रिस्टोर करना है और मुझे लगता है कि ये बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है।
हम्म
इसको हमको अगर हमें करना है तो इसको हमें एक मिशन मोड के रूप में लेना पड़ेगा और तभी हम इन ज़मीनों को रिस्टोर कर सकते हैं।
पे जी बिल्कुल, जो प्रधानमंत्री ने उपाय बताए हैं, जो कदम बताए हैं, उनका जिक्र हम डिटेल में करते हैं। पहले हम एक छोटा सा कमेंट चुनौती को लेकर प्रोफेसर एस सी दुबे जी से भी लेंगे। प्रोफेसर दुबे, अगर हम भारत की बात करें तो चिंता कितनी भयावह है, और जो ज़मीन पर हम देखते हैं जो मृदा उर्वरता है, सामान्य तौर पर अगर देखें तो देश में जो मृदा है हमारी, नाइट्रोजन की ज़्यादातर कमी देखने को मिलती है और फास्फोरस की भी व्यापक कमी है। खास तौर से अगर हम देखें जिंक की कमी है, और पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, गुजरात और मध्य प्रदेश की मिट्टी में ये देखने को मिलता है। और इसीलिए हम देखते हैं कि जो किसान हैं वो अलग अलग तरह के रासायनिक उर्वरकों का इस्तेमाल करते हैं। तो थोड़ा आप बताएं कि ज़मीन पर जो स्थिति है वो क्या कहती है मिट्टी की उर्वरता को लेकर भारत में।
देखिए, जो सॉइल की फर्टिलिटी है तीस परसेंट जो हमारा अभी इंडिया का पूरा जाता है, तीस परसेंट का मतलब है कि वन थर्ड के करीब जो है हम लोग ऑलरेडी Degraded land के ऊपर जो है हम लोग हैं। ये डिग्रेडेशन Land के बारे में सब कुछ इन्होंने बताया, लेकिन जो सॉइल फर्टिलिटी है उसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जैसे बताया कि किस तरह से जो उसकी एल्कलिनिटी या एसिडिटी पे फ़र्क पड़ता है, और जब आप केमिकल्स डालते हो और केमिकल्स डालने के बाद जो है सबसे जो बड़ा उसका इम्पोर्टेंट वो है कि आप उसमें किस तरह की वाटर की और स्टोरेज की Degraded लैंड्स की रिस्टोर कैसे करते हो। तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो मुझे लगता है कि इसमें पानी की मात्रा बार बार बोलते हैं तो वाटर हार्वेस्टिंग और माइक्रो इरिगेशन जो है प्रोसेस, उससे सॉइल फर्टिलिटी थोड़ी बढ़ती है। इसी तरह से जो ड्रॉट रिजिलियंट जो इकोलॉजिकली अप्रोप्रिएट प्लांट्स होते हैं, ऐसे प्लांट्स जो कि इसको सॉइल को फर्टाइल बनाने में मदद करते हैं और इस तरह के जो पदार्थ हैं जो कि ऑर्गेनिक हैं वो इसको सपोर्ट करते हैं सॉइल को। सॉइल की पोरोसिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सॉइल की पोरोसिटी नहीं बनी रहेगी बनी रहेगी और परमेबिलिटी नहीं बनी रहेगी तो पानी जो है नीचे तक जाएगा नहीं और फिर उसके बाद जो है उसकी उपजाऊता खत्म खत्म हो जाएगी।
हम्म हम्म
एग्रो forest फॉरेस्ट्री और एग्रो इकोलॉजिकल और इकोसिस्टम बेस्ड अडेप्शंस जो है वो प्रैक्टिसेस जो है वो बहुत ज़रूरी है। ये अभी I P C C ने भी कहा है अपनी रिपोर्ट में कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो एग्रो फॉरेस्ट्री और एग्रो इकोलॉजिकल और इकोसिस्टम बेस्ड एडेप्टेशन प्रोसेस जो है उनको करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म ठीक है। और हाँ डॉक्टर जोशी, आप क्या कह रहे हैं? और
या मैं ये बताना चाह रहा था कि जो आपने मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स का सवाल पूछा था, तो जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे देश में आ रही है वो है इम्बैलेंस यूज Of न्यूट्रिएंट्स।
हाँ। हम्म
दो तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, एक तो macro nutrients and micro nutrients होते हैं। मैक्रो में होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटास।
हम्म
तो ये इम्बैलेंस यूज हो रहा है और नाइट्रोजन ज़्यादा डालते हैं, फास्फोरस एंड पोटास कम डालते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन जो फर्टिलाइजर्स हैं जैसे यूरिया है उसमें सब्सिडी बहुत ज़्यादा है, तो किसान लोग जो है उसको ज़्यादा खरीदते हैं as compare to phosphorus and potash.
हम्म हम्म
और दूसरा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे जिंक है, मैग्नीज है, इनकी जो है ना इनकी एक्सेसिव यूज हो रहा है। तो सॉइल से हम लोग माइनिंग कर रहे हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की माइनिंग कर रहे हैं सॉइल से, और थोड़े दिनों के में ऐसा लगता है कि इनकी कमी होने लगती है सॉइल में, तो वो भी एक किस्म से दूसरे तरह का डिग्रेडेशन प्रोसेस जो न्यूट्रिएंट लेड डिग्रेडेशन इसको कहते हैं वो है।
हम्म हम्म
तो ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव सरकार ने निकाला था सॉइल हेल्थ कार्ड का।
हम्म
सॉइल हेल्थ कार्ड में आपकी खेत में आपकी मिट्टी की जांच होती है और मिट्टी की जांच में ये पता लगाया जाता है कि आपकी मिट्टी में कितने नाइट्रोजन की ज़रूरत है, फॉस्फोरस की ज़रूरत है, पोटास की ज़रूरत है, जिंक की ज़रूरत है।
हम्म
उसी हिसाब से आप अपनी उसी मात्रा में आप न्यूट्रिएंट्स का यूज़ करेंगे तो आपकी
और इसी कॉप इसी कॉप फोर्टीन में ही प्रधानमंत्री ने बताया कि हमने सत्ताईस करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड बांट दिए हैं, सत्ताईस करोड़।
हाँ सॉइल बहुत अच्छा, इसमें इसमें बहुत अच्छा टारगेट जो था वो गवर्नमेंट ने अचीव किया है और किसानों को सॉइल हेल्थ कार्ड दिए गए हैं।
हम्म
लेकिन अब ये देखना है कि वो किसान लोग अपने उस हिसाब से न्यूट्रिएंट यूज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं।
हाँ हाँ
और जब आप बैलेंस यूटिलाइजेशन करते हैं न्यूट्रिएंट्स का तो आपकी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ती है और फर्टिलाइज़र का कंजम्पशन भी कम होता है।
हम्म
तो आप एक ओर से सेव करते हैं फर्टिलाइज़र को, आपकी कॉस्ट सेविंग होती है, दूसरी ओर से आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, तो दोनों तरफ से आपको इनकम जनरेशन, आपका इनकम ज़्यादा होती है।
हम्म हाँ ठीक है। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि जो प्रधानमंत्री ने बातें कही हैं संदीप सर, जोशी की बात को अगर आगे, आगे बढ़ाएं तो उन्होंने कहा किसानों की आमदनी दुगना करने की दिशा में कदम उठाए हैं, Land Restoration और माइक्रो इरिगेशन इसमें शामिल है। हम पर ड्रॉप मोर क्रॉप की प्रेरणा के साथ काम कर रहे हैं, जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग और जो सॉइल हेल्थ कार्ड की बात जोशी जी ने भी बताई है। तो ये कदम, ये छोटे छोटे कदम कितना बड़ा अंतर ला सकते हैं?
देखिए, ये छोटे छोटे कदम बहुत अंतर ला सकते हैं, क्योंकि ये कई देशों में बहुत अंतर लाए हैं।
हम्म
जैसे कि माइक्रो इरिगेशन वगैरह इसराइल जैसे सूखा देश को उसमें सेल्फ सफिशिएंसी ले आया है, और ये ज़रूरी है। पर इस इसके पहले भी जब ये फर्टिलाइज़र की बात की है तो उसमें मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ।
हम्म
हमारे यहाँ पे फर्टिलाइज़र का सब्सिडी पॉलिसी भी गलत है। हमारे यूरिया के ऊपर इतना सब्सिडी है कि हम इंपोर्ट करके भी इंपोर्टेड फर्टिलाइज़र के ऊपर भी सब्सिडी दे रहे हैं, और वो हज़ार करोड़ नहीं है, वो बीस हज़ार तीस हज़ार करोड़ इम्पोर्ट मतलब फर्टिलाइज़र हमारे यहाँ पे आ, आते हैं।
अच्छा। हम्म
मतलब जो कंजम्पशन Of फर्टिलाइज़र है और फर्टिलाइज़र सब्सिडी है, ये मतलब ऐसा नहीं है कि छोटा है। ये जो पैसा है ये एक्चुअली फार्मर का ही पैसा है, जो कि हम ये सोचते हैं कि फर्टिलाइज़र सब्सिडी में हम दे रहे हैं, पर ये जाती है कंपनियों को, ये कोई डायरेक्ट सब्सिडी नहीं है आज तक। और ये डायरेक्ट सब्सिडी हो जाना चाहिए। दूसरा, इम्पोर्टेड फर्टिलाइज़र्स पे सब्सिडी बंद हो जाना चाहिए। दूसरी बात क्या है, क्या ये जो आज से बीस साल पहले एक होता था एस एस पी करके, एक सिंगल फॉस्फेट करके एक फर्टिलाइज़र हुआ करता था, अब उसका यूज़ ख़त्म हो गया, जिसके कारण हमारे यहाँ पे पल्सेस वगैरह का ग्रोथ कम हो गया। जो फर्टिलाइज़र जो आज के दिन में यूज़ हो रहा है वो मैक्सिमम यूरिया यूज़ हो रहा है, which is wrong. मतलब उसमें ये है कि उसके कारण not only कि हम सब्सिडी ज़्यादा पे कर रहे हैं, पर वो किसान को भी नुकसान कर रहा है, और जो हमारे ऑयल सीड्स और पल्सेस वगैरह का प्रोडक्शन है उससे कम हो रहा है। तो इसमें कई प्रॉब्लम्स है। माइक्रो इरिगेशन की जहाँ तक बात है कि माइक्रो इरिगेशन can change, मतलब सारा प्रॉब्लम को एक दूसरे मतलब एक सोल्यूशन की ओर ले जा सकता है, क्योंकि हमने करीब तिरासी हज़ार करोड़ हमने पिछले बजट में, मतलब पिछले टर्म में जब जेटली जी थे, उन्होंने तिरासी हज़ार करोड़ रुपीस उन्होंने अलॉट किया था on open irrigation canals. Open irrigation canals मतलब ये है कि पानी ओपन कैनल में आएगा और उससे इरिगेशन होगा। तो अगर उतना पैसा माइक्रो इरिगेशन में लगाया जाए और ओपन इरिगेशन कैनल्स को वाला स्कीम्स ड्रॉप कर दिया जाए तो ये हर जगह पे एफिशिएंसी बढ़ाएगा। आज के दिन में हमारा अस्सी परसेंट जो पानी है वो एग्रीकल्चर में लगता है, जहाँ पे हम, क्योंकि हमें ये लगता है हम अगर किसान को बोलेंगे कि हम पानी का राशनिंग करेंगे तो हमारे वोट्स कम हो जाएंगे, इसलिए हम वो बोल नहीं पाते। पर यह है कि उनको एफिशिएंसी सिखाना चाहिए और माइक्रो इरिगेशन ही एक तरीका है जो कि ये प्रधानमंत्री सही कह रहे हैं कि माइक्रो इरिगेशन से बहुत बदलाव आ सकता है।
अंतर पड़ेगा।
और माइक्रो इरिगेशन के थ्रू जब आप वो करें तो फर्टिलाइज़र का फीडिंग भी उसी के थ्रू हो जाता है।
हम्म, ठीक है,
सो वो भी एक एफिशिएंट वे Of वो है।
हम्म, तरीका है, ठीक है। और प्रोफेसर दुबे, जो लक्ष्य की बात प्रधानमंत्री ने कही, उन्होंने कहा भारत दो हज़ार तीस तक अब जो दो करोड़ दस लाख हेक्टेयर बंजर ज़मीन को उपजाऊ बनाने का लक्ष्य था, अब उसे बढ़ा रहे हैं हम, उसे दो लाख माफ़ कीजिएगा दो करोड़ साठ लाख हेक्टेयर अब कर रहे हैं। कितना अचीवेबल लक्ष्य दिखाई दे रहा है?
देखिए, सबसे ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि
अपना टेम्परेचर जो है वन पॉइंट फाइव और टू के।
जो जो है जो वन पॉइंट फाइव और टू के बीच में आने के से जो चेंजेस आ रहे हैं उसको किसी तरह से आपको मेंटेन करना है। उसका सबसे बड़ा एक तरीका है कि आप किसी तरह से डिग्रेडेशन को रेस्टोर करें। रेस्टोर करने का मतलब है कि जो कार्बन सिंक है आपका, जो कार्बन जो global वार्मिंग के लिए जो ऊपर जाता है कार्बन या सी जी एच जी जिसे बोलते हैं, गैस एमिशंस होती है, उनको किसी तरह से आप जो है सिंक में लेके आए। तो Restoration जो है वो सबसे बड़ा इरोजन जब होता है तो अब ऑलरेडी हम लोग जो है जो जब क्लाइमेट चेंज बहुत का बहुत बड़ा असर था तो चार सौ पी पी एम जो है कार्बन का जी एच जी का हमारा जो एमिशंस का वो बढ़ चुका था। अब जो है वही रेट इस वक्त हमारे पास है। इसको वापस लाना इतना आसान काम नहीं है। इसके लिए आपको पूरे सिस्टम को स्पेशली जो है पानी को, वाटर हार्वेस्टिंग को जैसे अभी बताया, माइक्रो इरिगेशन को जैसे अभी बताया, न्यूट्रिएंट माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के लिए स्पेशली जो है सबसे ज़्यादा एग्रो forestry पे और फेजेस मैनर में उस पर किस तरह से आप काम करेंगे और सॉइल की फर्टिलिटी को और सॉइल को सिंक, कार्बन सिंक कैसे बनाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म हाँ, और इस बीच जब
तभी जो है जो है जब ज़मीन उपजाऊ होगी उससे फूड प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, फूड प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा तो उससे जो है आपका जो साइकिल जो पुराना है वो चलना शुरू हो जाएगा।
हाँ।
और क्लाइमेट चेंज से जो अभी जो कहते हैं, अभी कहते हैं कि के जो है वो कांस्टेंट जो है, जो पहले हम लॉन्ग टर्म कांस्टेंट मान
हम्म ठीक है। और
स्टेबिलिटी को वापस लेके आना है क्लाइमेट चेंज में, और उसी के बाद जो है आप।
और उसी के बाद जो है आप अब आप जो है क्या कहते हैं बदलाव ला सकते हैं।
बिल्कुल। और डॉक्टर जोशी, इस बीच जब ये आंकड़ा दिया जाता है कि दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह के बीच वन क्षेत्र में आठ लाख हेक्टेयर की वृद्धि हुई है, तो ये कितना उत्साहजनक माना जाए?
ये ये बहुत इम्पोर्टेंट है और एफोरेस्टेशन प्रोग्राम Land डिग्रेडेशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत अच्छा उपाय है।
हाँ, और एक, एक इसमें ये पॉइंट भी बताइएगा मुझे, ये जो आ, कहा जा रहा है कि जो आ, पेड़ काटे जा रहे हैं उसके उतना ही फंड दिया जा रहा है, ये ये किस तरह से बदलाव ला रहा है?
इससे खाली Land है ये तो इंडिया में तो ना, हमारे देश में एक बड़ी अच्छी पॉलिसी है कि अगर आप पेड़ काटते हैं तो एक तो पहले आपको परमिशन लेनी पड़ती है पेड़ काटने के लिए, और दूसरा आपको उतने ही डबल पेड़ लगाने पड़ते हैं तब आपको परमिशन मिलती है।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म
तो पेड़ लगाने हैं, अगर आपको पेड़ काटने हैं तब आप पेड़ लगाने हैं तब आप जो है पेड़ को काट सकते हैं, अदरवाइज आप पेड़ को काट ही नहीं सकते।
हम्म
तो एफोरेस्टेशन प्रोग्राम से कई फ़ायदे होते हैं। एक तो सॉइल आपकी इम्प्रूव होती है, Land डिग्रेडेशन जो प्रोसेस जहाँ पे हो रहा था वो रिस्टोर हो जाता है, और इससे सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि क्लाइमेट चेंज को जो का इम्पैक्ट है उसको कम कर देता है। ये क्लाइमेट में जो मिटिगेशन है, ग्रीन हाउस गैसेज जो बनती हैं उस पर इसका इम्पैक्ट बहुत कम हो जाता है।
हम्म
तो एफोरेस्टेशन प्रोग्राम का जो जो इन्होंने टारगेट लिया है वो तो जल्दी रिस्टोर हो सकता है, ये उतना मुश्किल काम नहीं है। अगर हम एक मिशन मोड में लें, हर स्टेट वाले इसको आगे को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो एग्रो फॉरेस्ट्री या सिर्फ फॉरेस्ट्री दोनों काम हो सकते हैं।
हम्म
इसमें एक इंसेंटिव यह है, अगर किसान एग्रो फॉरेस्ट्री लेता है, गवर्नमेंट ने अभी एग्रो फॉरेस्ट्री पॉलिसी बनाई है जिसमें कई पेड़ नहीं काट सकते थे जो किसान खुद लगाते थे उसको नहीं काट पाते थे, तो अब वो उसको वो काट सकते हैं, कॉमर्शियल यूज के लिए यूज कर सकते हैं।
हम्म
तो ये तो एक बड़ा अच्छा है इशू। लेकिन जो डिग्रेडेशन Of Land है, इसके लिए हमको एक दूसरे तरह की एक पॉलिसी ऐसी, ऐसी इस तरह का एक ना एक कंप्रिहेंसिव प्रोग्राम बनाना पड़ेगा जिसकी जिससे हम ये two point two point five million hectare पर प्रति ईयर प्रति वर्ष हमको इसको रिस्टोर करना है।
हम्म हम्म
उसके लिए हमको एक तो टेक्नोलॉजी सबसे इम्पोर्टेंट है, इनोवेशंस are very important, और जिसमें रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी का बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है।
हम्म
दूसरा इसमें पॉलिसीज़, इफ़ेक्टिव पॉलिसीज़ की ज़रूरत है।
हम्म
तीसरा आपका इनोवेटिव इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट, जहाँ सीमांत किसान है उसको कैसे Land को ठीक करना है उसने, जबकि उसको उसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा आ लगता है। तीसरा जो है आपका, चौथा जो है आपका फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट, पैसा कहाँ से आएगा, क्योंकि ये जो Degraded, एक बार Land डिग्रेड हो जाती है उसको सुधारने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा लगता है।
हम्म हम्म
और ये प्रोसेस Of Land डिग्रेडेशन है जो मैं शुरू में आपको कह रहा था, ये बड़ा स्लो प्रोसेस है। आपको शुरू में पता ही नहीं लगेगा कि आपकी Land जो है डिग्रेड हो रही है, धीरे धीरे इस Land प्रोडक्टिविटी कम होती जाती है और अचानक आपको लगता है कि आपकी Land बिल्कुल ख़राब हो गई है।
नहीं हम्म
लेकिन जब इसको आप रिस्टोर करना चाहते हैं तो रिस्टोर एकदम से नहीं होती है, इसमें भी बड़ा टाइम लगता है, तीन साल, चार साल, पाँच साल लगते हैं। तो उसमें आपको इन्वेस्टमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है।
हम्म
जहाँ तक टेक्नोलॉजीज़ की बात है, यहाँ अभी जो है यह मोर क्रॉप पर ड्रॉप वाला एक कंसेप्ट प्रधानमंत्री जी ने दिया था कि ज़्यादा से ज़्यादा हम फसलें कम से कम पानी से लें, जिसमें sprinkler irrigation, drip irrigation, micro irrigation, इनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, जिससे आप कम से कम पानी डालेंगे। अब तो इतना इतने इतने सेंस लेजर लेजर और सेंस, सेंसर इसमें आ गए हैं, इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी हो गई है कि जितना आपके प्लांट को जितना पानी चाहिए उतना ही पानी निकलेगा और उससे ज़्यादा पानी आएगा ही नहीं ज़मीन में।
जी। हम्म
तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी हो गई है।
हम्म
दूसरा, टेक्नोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट योगदान जो arid and semi arid areas में Land डिग्रेडेशन को रिस्टोर करने का है, वो वाटरशेड प्रोग्राम्स है।
जी जी हम्म हम्म
वाटरशेड की बात कोई नहीं कर कर रहा है अभी। तो वाटरशेड जिसमें पानी को आपने हार्वेस्ट करना है, जो बरसात का पानी उसको हार्वेस्ट करना है, उसको कंजर्व करना है और जुडिशियसली यूज करना है उस पानी को, जिससे आपकी पानी की समस्या भी सॉल्व हो जाएगी और Land भी जो आपकी डिग्रेड कम से कम होगी।
हम्म हम्म ठीक है। और संदीप सर, जो और बड़ी बातें अगर प्रधानमंत्री की बातों में से निकाले, उन्होंने प्लास्टिक के यूज़ को लेकर कहा कि हम भी इस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, प्लास्टिक का इस्तेमाल जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है बंद हो और साथ ही दुनिया को भी ये करना होगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो देश हैं उनको आपसी सहयोग इस मसले पर बढ़ाना होगा, वैश्विक जल कार्रवाई एजेंडा बनाने का भी आग्रह किया और साथ ही उन्होंने कहा कि जो उपग्रह और अंतरिक्ष टेक्नोलॉजी के जरिए ज़मीन को फिर से खेती योग्य बनाने में कम लागत वाले जो कार्यक्रम है उसमें भारत मित्र देशों की सहायता भी करेगा। भारत इसमें एज अ कहा जाए लीडर या फिर लीड करता हुआ कितना नजर आ रहा है, मदद करता हुआ बाकी की कितना नजर आ रहा है बाकी देशों की?
अच्छा जी, ये इसके पहले मैं एक चीज़ बताता हूँ।
हम्म
क्या पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के पास साठ हज़ार करोड़ रुपए सुप्रीम कोर्ट ने रखा हुआ था फॉर फाइन्स जो गवर्नमेंट ने इंडस्ट्रीज़ को किया है फॉर ग्रीन फॉरेस्ट्रेशन।
हम्म
ये पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ने रिलीज़ किया है, जो कि which will be release to each state क्या फॉर फॉरेस्टेशन। तो ये फंड्स आज के आज के दिन में हमारे पास है। ये है कि सेंटर और स्टेट्स मिलके ये फंड्स का इस्तेमाल करें। ये पिछले साल बहुत सालों तक ये जमा पड़ा हुआ था, अब वो फंड्स रिलीज़ हो गए हैं।
हम्म
तो वो उसके लिए there should be a National Institute of Forest Management जिसके थ्रू इसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो जाए, जो कि रिफॉरेस्टेशन और रीग्रीनिंग हो। तो इसलिए आज के दिन में हमारे पास फंड्स है, the opportunity is right, Prime Minister ने बोला भी है, और इसको इस तरह से लागू करना चाहिए। अब दूसरी बात जो है, अब आपने जो मुझे ये बोला है इसके बारे में, देखिए सिंगल यूज़ प्लास्टिक हमें बिल्कुल ये जो चीज़ है ये हमें दस साल पहले करना चाहिए था, आज प्रधानमंत्री बोल रहे हैं, पर ये हम करें कैसे?
हम्म
इसके लिए ये है कि इसकी सब्सटीट्यूट्स को हमें एनकरेज करना पड़ेगा। जैसे कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक के सब्सटीट्यूट्स है क्लॉथ बैग है, पेपर बैग्स है, ग्लास है, एल्यूमिनियम कंटेनर्स, ये सारे चीज़ सब्सटीट्यूट्स है which are more expensive, जो कि आपको ऐसे लगता है मोर एक्सपेंसिव, अगर पर रिसाइकलिंग कॉस्ट जो है के हिसाब से अगर आप देखें तो कम एक्सपेंसिव है, क्योंकि वो रिसाइकलिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा है।
हम्म
तो government has to take out a policy on substituting, मतलब किसी चीज़ को ना बोलना तो आसान है, पर वो ना हो नहीं पाता जब तक ना उसके सब्सटीट्यूट्स आ जाए। तो that is one thing which government must do. और ये चीज़ India has become one of the largest users of plastic world wide, और हमारा plastic use next ten years में कहते हैं डबल से ज़्यादा हो जाएगा।
हम्म
तो इसलिए as a matter of fact आज के दिन में हम बिग प्लास्टिक प्रोड्यूसर भी हो, हो रहे हैं और बड़ा, क्योंकि जैसे कि सऊदी अरेबिया पंद्रह बिलियन डॉलर इंडिया में इन्वेस्ट कर रहा है ऑन पेट्रोकेमिकल्स रिलायंस के साथ, उसमें the product will be plastic and plastic thing.
हम्म
तो ये सब चीज़ें देख के हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छा है क्या हम वर्ल्ड वाइड प्लास्टिक रिड्यूस करें, पर उसके लिए हमारे पास एक कॉम्प्रिहेंसिव वर्किंग प्लान करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
सिमिलरली जो चीज़ आप ये कह रहे हैं क्या मतलब एक एक चीज़ों में हमें वो जो चीज़ है सबसे पहले अपने यहाँ पे एक ए, मतलब वर्किंग मॉडल तैयार करके और उसके बाद इंटरनेशनल कोलैबोरेशन से उसको हमें सक्सेसफुल करना पड़ेगा।
हम्म हम्म बिल्कुल। यानी आप कह रहे हैं कि चैलेंजेस बहुत हैं, जो प्लान है वो अच्छा दिखाई दे रहा है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से होगा बिल्कुल वो देखना होगा।
इसका इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर वो देखना।
फिलहाल समय यहीं पूरा हो रहा है, इसलिए आप तीनों मेहमानों का देश देशांतर के इस चर्चा में शामिल होने के लिए मैं शुक्रिया अदा कहना चाहूँगी। और विश्व भर में पच्चीस प्रतिशत ज़मीन का भूक्षरण हो चुका है और इस कारण ये ज़मीन बेकार हो गई है। दुनिया भर में ज़मीन बंजर होकर रेगिस्तान में तब्दील होती जा रही है और इस वजह से हम देख रहे हैं धूल भरे तूफान, सूखे की समस्या बढ़ रही है। स्थिति इतनी भयावह हो चुकी है कि इसका समाधान खोजा जाना और समाधान को अपनाया जाना, जैसे हमारे चर्चा में शामिल गेस्ट भी कह रहे हैं, बेहद ज़रूरी है। तो जाहिर है कि इंसानी समझ और तकनीक की मदद से सबको मिलकर ज़मीन की उपयोगिता बहाल करनी होगी और इस समय व्यापक स्तर पर जागरूकता के साथ साथ लोगों की भागीदारी की भी ज़रूरत है। इस बार कॉप फोर्टीन सम्मेलन के उपाय ज़मीन पर भी असरदायक साबित हों, इसी उम्मीद के साथ देश देशांतर में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।